मोदी बोले, पहले की सरकार होती तो दूध तीन सौ रुपए, दाल पाँच सौ रुपए किलो बिक रही होती। बॉलीवुड के दिग्गज सिंगर ने दे दिया मुंहतोड़ जवाब। पीएम मोदी पिछले दिनों गुजरात के दौरे पर थे। इस दौरान उन्होंने विपक्ष पर निशाना साधते हुए कई बड़े दावे कर दिए। सोशल मीडिया पर पीएम मोदी का ये बयान वायरल हुआ तो इंडियन आइडल के जज और सिंगर विशाल ददलानी ने पीएम मोदी पर कटाक्ष किया है। पीएम मोदी ने अपने बयान में कहा, अगर देश में पहले वाली सरकार होती तो दूध तीन सौ रुपए, दाल पाँच सौ रुपए किलो बिक रही होती। हमारी सरकार ने रूस यूक्रेन युद्ध के बावजूद काबू में रखा है। हम शिद्दत से महंगाई कंट्रोल करते आए हैं और करते रहेंगे। हमारी सरकार ने ये भी कोशिश की है कि मिडिल क्लास के ज्यादा से ज्यादा पैसे बचे। आज सात लाख की कमाई पर कोई टैक्स नहीं है। इससे मध्यम वर्ग के हजारों रुपए बच रहे हैं। आज अमीर हो या गरीब, सबके पास फोन होता है। हर व्यक्ति 20 जीबी डेटा इस्तेमाल करता है। 2014 में एक जीबी डेटा के लिए तीन सौ रुपए देने पड़ते थे। पुरानी सरकार होती तो आज मोबाइल का बिल छह हजार रुपए देना पड़ता, जबकि आज 300 से 400 रुपए बिल आता है। आपका चार से पाँच हजार रुपए बच रहे हैं। पीएम मोदी के इन दावों पर जनता ने पलटवार किया है। वहीं सिंगर विशाल ददलानी ने पीएम मोदी के दावों पर कटाक्ष करते हुए कहा, चिंता मत कीजिए सर, आप भी उसी दिशा में जा रहे हैं, ये आप ही करके दिखाओगे। सिंगर विशाल ददलानी के इस तंज के बाद अंधभक्तों के खेमों में खलबली मच गई है। वहीं कुछ लोगों ने विशाल ददलानी की बेबाकी पर उनकी सराहना की है। एक शख्स ने सिंगर के जवाब पर कहा, बहुत खूब विशाल, कम से कम आप में बोलने की हिम्मत तो है। एक अंधभक्त ने पीएम के बयान पर कहा, ये एक सक्षम नेता का गुण है कि वो आत्मविश्वास के साथ कुछ कहता है, ये जानते हुए कि इसका भारी विरोध होगा, क्योंकि वो चुनौतियों और कई अन्य आर्थिक संकेतकों के आधार पर इसे अच्छी तरह से जानता है। एक यूजर ने लिखा, इससे बेहतर तारीफ कोई नहीं कर सकता था। एक और ने पीएम मोदी के बयान पर पलटवार करते हुए लिखा, यस, मोदी जी आंकड़े नहीं विजन देते हैं। कोरोना के समय मोदी जी बोले थे कि ये चार से पांच लाख तो कुछ नहीं, पिछली सरकार होती तो एक करोड़ केस होते। बाद में उन्होंने एक करोड़ का आंकड़ा छू कर दिखाया। अब जब महंगाई का बोला है तो अवश्य ही ये फीट भी अचीव करके दिखाएंगे। पीएम मोदी के बयान पर सिंगर विशाल ददलानी के इस पलटवार को आप कैसे देखते हैं, कमेंट करके जरूर बताएं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। बेल आइकन बटन जरूर प्रेस करें ताकि इस तरह की हर अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सके।